अब हम टॉपिक ले रहे हैं इसके अंदर प्रकाश का परावर्तन। इस Chapter में हमको प्रकाश की दो घटनाओं के बारे में पढ़ना है, एक परावर्तन और एक अपवर्तन। तो पहले हम इसमें ले रहे हैं प्रकाश का परावर्तन, ठीक है। अब देखो ये क्या होता है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि भाई प्रकाश जो है वो माध्यम में गति करता है, ठीक है। अब वो एक माध्यम से दूसरे माध्यम में भी प्रवेश कर सकता है। जैसे मान लीजिए वो निर्वात से आ रहा है प्रकाश जो है वो हमारे वायुमंडल में प्रवेश करता है, वायु से होता हुआ वो जल के अंदर प्रवेश कर जाता है, ठीक है, और या फिर जो पारदर्शी कांच है उसके अंदर प्रवेश कर जाता है, ठीक है। तो अब ये परावर्तन जो घटना होती है वो किस तरह की घटना होती है, देखिए एक डायग्राम बनाते हैं हम। ये मैंने एक सतह बना दी है, ठीक है, जिसको हम कहते हैं परावर्तक सतह या पृष्ठ, सरफेस है, ठीक है। अब इसके ऊपर एक माध्यम है और यहाँ पर भी माध्यम है, इसके नीचे भी एक माध्यम है, ठीक है। अब परावर्तन में क्या होता है कि जैसे प्रकाश की जो किरण है वो एक माध्यम से दूसरे माध्यम की ओर आ रही है, ठीक है, लेकिन वो परावर्तक सतह से आकर के टकराती है, ठीक है, और वापस वो जो है उसी माध्यम में लौट जाती है वो जिस माध्यम से आई थी, ठीक है ना। मान लीजिए अगर ये प्रकाश की किरण जो है वो वायु से आ रही है, ये वाला जो माध्यम है वो क्या है, वायु, ठीक है, वायु से ये किरण आ रही है। इस परावर्तक सतह पर जो एक समतल सतह है या चिकनी सतह है, ठीक है, उससे टकरा कर ये वापस वायु में ही लौट जाती है, ठीक है। तो इस घटना को हम क्या कहते हैं, परावर्तन कहते हैं। यानी प्रकाश की किरण, प्रकाश की किरण एक माध्यम से गुजर कर दूसरे माध्यम की ओर आती है तो परावर्तक सतह से टकराकर उसी माध्यम में पुनः लौट जाती है। ठीक है, यानी ये प्रकाश की किरण वायु से आई, परावर्तक सतह से, कोई चमकीली वस्तु है, ठीक है ना, ये दर्पण हो सकता है, समतल को सतह हो सकती है, उससे टकरा करके वापस वो वायु में ही लौट जाती है। इस घटना को हम क्या कहते हैं? परावर्तन कहते हैं। ठीक है, अब देखो, जो किरण वायु से आकर यहाँ टकरा रही है, इस किरण को हम कहते हैं आपतित किरण। आपतित किरण, ये वाली किरण जो है, ठीक है। और जो किरण वापस जो है वायु में लौट गई, उसे हम कहते हैं परावर्तित किरण, जो टकरा कर लौटी है। ठीक है, ये हो गई परावर्तित किरण। ठीक है, अब आप यहाँ देख रहे हो, जहाँ पर दोनों किरण इस बिंदु पर मिल रही है, सतह के इस बिंदु पर मिल रही है, वहाँ पर अपन ने एक लंबवत एक लाइन खींची है, ये डॉट डॉट बना करके। इसको हम कहते हैं अभिलंब। ये एक काल्पनिक रेखा है, हमने मानी है, ये अभिलंब है, ठीक है, जो कि इस परावर्तक सतह के लंबवत है। ठीक है, आपतित किरण और अभिलंब के बीच एक कोण बनता है, ये कोण, इस कोण को हम कहते हैं कोण आई। ठीक है, कोण आई क्या है? कोण आई होता है आपतन कोण, आपतन कोण। और परावर्तित किरण और अभिलंब के बीच ये एक कोण और बन रहा है, इसको कोण आर कहते हैं, एंगल आर. ये हो गया परावर्तन कोण, परावर्तन कोण। ठीक है, तो ये हो गया प्रकाश का परावर्तन। ठीक है ना, इस परावर्तन से संबंधित कई सारी घटनाएं हमें हम आसपास देखते हैं हमारे जीवन के अंदर, अभी आपको आगे बताएंगे इसके अंदर। ठीक है, तो आप समझ गए इसके अंदर बिल्कुल सिंपल सा है ये कि परावर्तन क्या होता है कि जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम की ओर आती है तो वो किसी परावर्तक सतह से, समतल सतह से या चिकनी सतह से टकरा कर पुनः उसी माध्यम में लौट जाती है जिस माध्यम से वो आई थी। इस घटना को हम प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। ठीक है, अब आते हैं परावर्तन के प्रकार यानी टाइप्स। ठीक है, देखो जो परावर्तन के प्रकार हैं उसको हमने दो पार्ट में डिवाइड किया है। एक है नियमित परावर्तन, रेगुलर, नियमित परावर्तन, और दूसरा है अनियमित अब इस अनियमित का एक नाम और है विसरित, विसरित परावर्तन, ठीक है। आप इसको अनियमित भी कह सकते हैं और विसरित भी कह सकते हैं, ठीक है। तो ये दो प्रकार के परावर्तन हो गए। अब ये परावर्तन दो प्रकार का कैसे हुआ? परावर्तन तो परावर्तन ही है, जो अभी हमने ऊपर समझा है, यहाँ पर ऊपर पढ़ा हमने, वही घटना होगी, ठीक है ना। लेकिन उसको दो अलग अलग नाम दिए गए हैं, नियमित परावर्तन और विसरित परावर्तन, ठीक है। अब नहीं, अब फर्स्ट हम जैसे इसमें ले रहे हैं नियमित परावर्तन, यानी रेगुलर रिफ्लेक्शन है ये, ठीक है, नियमित परावर्तन है। देखो इसमें क्या होता है कि एक समतल सतह है, एक चिकनी सतह है, ये चिकनी परावर्तक सतह है, बिल्कुल समतल, ठीक है, चिकनी या समतल परावर्तक सतह, ठीक है। इस पर एक प्रकाश की किरण आपतित होती है, ठीक है। जिस बिंदु पर ये आके टकराई वहाँ पर हम इस सतह के लंबवत एक लाइन डॉट डॉट करके खींच देते हैं। ये क्या है? अभिलंब है, ठीक है। ये कोण आई पर आपतित हुई थी, ठीक है। अब इस आई का मान 40 डिग्री, 45 डिग्री कुछ भी हो सकता है, ठीक है। अब ये किरण जो है इस सतह से टकरा करके वापस वायु में ही लौट जाती है, कोण आर पर, ठीक है। तो इस नियमित परावर्तन में क्या होता है कि प्रकाश की किरण जितने कोण पर आपतित हुई थी, मान लो अगर ये 45 डिग्री पर आपतित हुई यहाँ पर, तो ये 45 पर ही रिफ्लेक्ट होगी, ठीक है ना। तो इस इस परावर्तित किरण की जो दिशा है वो एक निश्चित दिशा होगी, हम ये कह सकते हैं इसके अंदर, ठीक है ना। तो ये कहलाएगा नियमित परावर्तन। अब आप समझ लीजिए अनियमित या विसरित परावर्तन। इसमें क्या है देखो कि जो सतह है, परावर्तक सतह, वो चिकनी नहीं है, ठीक है, उसको वो सतह चिकनी नहीं है, खुरदरी है, कहीं से ऊंची कहीं से नीची, खुरदरी सतह है ये, ठीक है, तो इस पर जो प्रकाश की किरण यहाँ पर ये आपतित होती है इस प्रकार से, यहाँ पर मैं एक ये अभिलंब खींच देता हूँ, ठीक है। तो ये आई कोण पर आपतित हुई, मैंने बता दिया भाई आई क्या है, आपतन कोण है, जिसका मान अलग-अलग हो सकता है, तीस डिग्री भी है, चालीस है, पैंतालीस है, पचास है, पचपन है, जो भी है। अब यहाँ पर जो किरण परावर्तित होकर जाएगी उसकी कोई दिशा निश्चित नहीं है, हम अनुमान नहीं लगा सकते कि वो वो कौन सी दिशा में जाएगी। जैसे मान लीजिए इस दिशा में चली गई, तो अब आप देख रहे हो इन दो के बीच में जो ये कोण बना है, कोण आर, ये कितना ज़्यादा है, तो कोण आई और कोण कोण आर जो है वो बराबर नहीं है, ठीक है। तो इस प्रकार के परावर्तन को हम क्या कहते हैं, विसरित परावर्तन, ठीक है। ये केवल डिपेंड किस पर कर रहा है, सतह पर डिपेंड कर रहा है, ठीक है। जो परावर्तक सतह है उस पर डिपेंड कर रहा है, वो चिकनी है, समतल है या वो खुरदरी है, ठीक है। तो ये दो इसके प्रकार हो गए। अब इसमें हम लेते हैं एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है, परावर्तन के नियम, ठीक है। इसको मैं लिख रहा हूँ, ये एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है, परावर्तन के नियम। अक्सर परीक्षा में पूछा जाता है ये, ठीक है। आरबीएसई हो या सीबीएसई हो, दोनों में ही है, ठीक है ना। देखो इसके दो नियम हैं। ये कहता है कि आपतित किरण, आपतित किरण अभिलंब और परावर्तित किरण तीनों एक ही तल में होते हैं, ठीक है। आपतित किरण, अब देखो मैं डायग्राम बना देता हूँ आपके सामने यहाँ पर, ये आपतित किरण, ठीक है, इसकी दिशा हमको दिख रही है, ये हमने एरो बनाया इधर आती हुई, ये परावर्तित किरण। तो ये आपतित किरण है, ये अभिलंब है और ये परावर्तित किरण, तीनों ही जो हैं वो इधर एक ही तल में है, ठीक है। सभी की दिशा, अगर ये इसकी दिशा इस तरह से आ रही है, ये टकरा रही है, ठीक है ना, तो जाने वाले भी इस साइड से ही है। मान लीजिए अगर जो परावर्तित किरण है उसकी दिशा इस तरह से होती, ये तो इधर से आ रही है यूँ, ठीक है, आपतित किरण, लेकिन जो परावर्तित किरण है वो इस प्रकार से इधर आ जाए तो फिर तीनों एक ही तल में नहीं हो सकते ये, ठीक है। तो अभी आपको दिख रहा है यहाँ पर ये कि ये तीनों ही एक ही तल में है, ठीक है। और दूसरा नियम बिल्कुल इसका स्पष्ट है कि आपतन कोण का मान परावर्तन कोण के मान के बराबर होता है। इसका मतलब कोण आई बराबर कोण आर के, ठीक है, ये फिक्स है। तो ये दो नियम है परावर्तन के नियम। पहला नियम क्या हो गया, आपतित किरण अभिलंब और परावर्तित किरण तीनों एक ही तल में होते हैं, ठीक है। डायग्राम से हमको दिख रहा है ये आपतित किरण है, ये परावर्तित किरण है, ये अभिलंब है, तीनों ही एक ही तल में है, ठीक। और दूसरा नियम है कि भाई आपतन कोण का मान जो होता है वो परावर्तन कोण के मान के बराबर होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये हमने परावर्तन के बारे में कुछ बेसिक बातें पढ़ी।